नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज फिर से किस्से किशोर साहू के। मैंने ये किस्से उनकी पुस्तक मेरी आत्मकथा किशोर साहू से बटोरी है और कुछ चीज़ें इंटरनेट, गूगल और अन्य किताबों से हासिल की है। इसके आधार पर ही मैं इन किस्सों के बारे में बताऊंगा, खास करके एक दृष्टिकोण, मेरे दृष्टिकोण से उनकी आत्मकथा की बात करूंगा, उनके जीवन की बातें करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि please buy me a coffee link पर जाएं और मेरे लिए कॉफ़ी ख़रीदें ताकि मैं इस तरीके के वीडियो आपके लिए ला सकूं। तो यह पुस्तक उन्होंने सत एक जून उन्नीस सौ चौहत्तर, जी हाँ, एक जून उन्नीस सौ चौहत्तर को इसकी भूमिका लिखी थी उन्होंने। और फिर यह किताब लंबे समय तक गुम रही, नहीं छपी। उन दिनों राजेंद्र यादव इसकी कोशिश कर रहे थे छापने की। राजेंद्र यादव को बुलाया था किशोर साहू ने, दोनों की मित्रता रही थी। लेकिन उस समय बात इसलिए नहीं बन पाई कि तब किशोर साहू चाहते थे कि इसमें बहुत सारी तस्वीरें हों और उसको कॉफ़ी टेबल बुक की तरह छापा जाए। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि यह आत्मकथा हिंदी में लिखी गई थी, इसलिए वे चाहते थे कि हिंदी में एक ऐसी किताब छपकर आए। राजेंद्र यादव उस तरीके के कमर्शियल प्रकाशक नहीं थे। वे हंस पत्रिका निकालने के साथ अपनी एक प्रकाशन संस्था भी चलाते थे, लेकिन वहाँ से साहित्य की किताबें ज़्यादातर आती थीं। बात नहीं बन पाई और फिर यह किताब कहीं फंसी रह गई। बहुत बाद में मैंने सुना है कि विष्णु खरे और इकबाल रिजवी के प्रयास से उनकी आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसे राजकमल प्रकाशन ने छापा। आप देखें कि लिखे जाने के कई सालों के बाद यह पुस्तक छपकर आई, जिसके बारे में कहा जाता है कि ऐसी आत्मकथा, इतनी विस्तृत आत्मकथा किसी और ने, किसी और निर्देशक ने नहीं लिखी है। पुस्तक में छपा हुआ है, हिंदी सिनेमा के शुरुआती दौर का आत्मीय दस्तावेज़। हम इसी आत्मीयता की तलाश करेंगे। मैंने इसकी भूमिका में जो पढ़ा और जाना, जो किशोर साहू खुद कहते हैं कि मेरी आत्मकथा में सिर्फ मेरे कर्मों का विवरण नहीं है, मेरे विचारों का भी विवरण है। ऐसे दौर में, आज के दौर में जब विचार ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं रह गए हैं और कर्म हाईलाइट होते हैं, वैसे में इस आत्मकथा को पढ़ना चाहिए। उन्होंने माना था कि हम हम सभी की ज़िंदगी किसी न किसी रूप में दूसरों से प्रभावित होती है। हम जिस परवरिश में बड़े होते हैं, वहाँ जिन लोगों से मिलते हैं, जो हमारे नाते रिश्तेदार होते हैं, उनका प्रभाव हम पे पड़ता है और हमारा व्यक्तित्व आकार लेता है धीरे धीरे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इसमें कल्पना, धारणा, मान्यता और सिद्धांत सब मेरे हैं इस आत्मकथा के अंदर। और इस आत्मकथा को लिखते हुए, जैसा कि होता है सभी आत्मकथाओं में कि जो भी आत्मकथा लिख रहा होता है वह खुद से ही साक्षात्कार कर रहा होता है और साथ-साथ अपने आसपास के लोगों को भी देख रहा होता है और नए सिरे से देख रहा होता है। तो इसी बात को उन्होंने कहा था कि खुद को अंदर से, बाहर से, पास से, दूर से, अपने चारों ओर घूम फिर कर देखने का अभ्यास किया, उसका अवसर मिला। और यहाँ यही बात इन्होंने कही है कि खुद से भी खुद का साक्षात्कार हुआ। और जहाँ तक उनके व्यक्तित्व की बात है, हम सभी उन्हें अभिनेता के तौर पर जानते हैं और डायरेक्टर के तौर पर जानते हैं। कुछ फिल्में लिखी भी थी उन्होंने, पिछली बार मैंने बात की थी। यहाँ वे खुद के बारे में कह रहे हैं कि मैं लेखक, अभिनेता, दिग्दर्शक, दिग्दर्शक मीन्स डायरेक्टर, निर्माता, चित्रकार, चित्रकार भी रहे हुए, शिकारी और यात्री। शिकार करना उन दिनों अवैध नहीं था और उस ज़माने के फिल्मकार और फिल्मी हस्तियाँ शिकार पर जाया करती थीं। मैंने खुद नौशाद के घर में शेर के खाल देखी थी, जहाँ मोहम्मद रफ़ी और वो दोनों साथ में बैठे हुए हैं। मालूम नहीं उन्होंने वो शिकार किया था कि किसी और ने शिकार किया था, लेकिन शिकार के शौकीन फिल्मी हस्तियाँ रही हैं और शिकार करती रही हैं। अब यह बात वाजिब नहीं मानी जाती। किशोर साहू के व्यक्तित्व में एक बेचैनी थी। उन्होंने लिखा है कि बेशुमार बवंडर मुझे परेशान करते हैं, इसकी वजह से मैं बेचैन और व्यथित रहता हूँ, और व्यथा से ही उनका लेखन कर्म प्रभावित हुआ। किसी ने लिखा था, वियोगी होगा पहला कवि, आह से निकला होगा गान। तो यह आह ही किसी व्यक्ति को लेखक होने के लिए प्रेरित करती है। उन्होंने अपने अतीत की बात करते हुए भी ये लिखा है। उन्होंने लिखा है, अतीत ही वर्तमान को जन्म देता है, लेकिन वर्तमान अतीत नहीं होता। इस बात को आज के दौर में समझने की ज़रूरत है। हमारा आज जो है वो कल से निर्मित हुआ है, लेकिन हमारा कल आज नहीं हो सकता। बहुत सारे लोग इसकी कोशिश कर रहे हैं कि वे कल को आज फिर से स्थापित करें। उन्होंने साफ लिखा है कि और वर्तमान भविष्य नहीं होता। इस धरती पर सब कुछ चलायमान है, इसलिए हमारे विचार भी बदलते जाते हैं बड़े होने के साथ, अनुभवी होने के साथ, एक्सपोजर के साथ। ज़रूरी नहीं कि 18 साल की उम्र में हम जैसे सोचते हों, अड़तीस साल की उम्र में भी वैसे ही सोचें और अड़सठ साल की उम्र में भी वैसे ही सोचें। धारणाएं बदल जा, बदलती जाती हैं, मान्यताएं बदलती जाती हैं, हमारे विचार बदलते जाते हैं। और इस बात को उन्होंने स्वीकार किया है और उन्होंने कहा है कि मैंने अपने आत्मकथा को क्रमानुसार लिखा है, लीनियर जिसको कहते हैं। जीवन जहाँ से शुरू हुआ और जहाँ तक वे पहुँचे, इस पूरी यात्रा को हम क्रमानुसार देखेंगे। लेकिन वे शुरू में ही आगाह करते हैं कि इसमें बहुत सारे कंट्राडिक्शन भी नज़र आएंगे आपको। वो कंट्राडिक्शन मेरे कंट्राडिक्शन है जो मेरी आत्मकथा में भी जाहिर हुए हैं। और जाहिर सी बात है, आत्मकथा है तो दूसरों की भी चर्चा इसमें हुई है, दूसरे भी इसमें आए हैं, लेकिन उतने खुले रूप में नहीं आए हैं। और किशोर साहू ने स्वीकार किया है कि आत्मकथा में भी कोई लेखक खुद को खोल कर नहीं रखता है, कुछ ना कुछ छिपा जाता है। और इसीलिए वे अपने परिचितों के बारे में लिखते समय थोड़े झिझक और संकोच के साथ लिखते रहे हैं। हम किताब में जब दूसरों की चर्चा सुनेंगे उनके ज़रिए, उनके नज़रिए से, तब हम इस बात को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। मैंने माना है और ये बात कहते रहे हैं वे कि बुरे को दुष्ट और अच्छे को देवता मैं नहीं मानता हूँ। ये दोनों कहीं होते हैं, क्योंकि कई अच्छे लोगों में दुष्टता देखी है और कई बुरे लोगों में देवत्व देखा है। तो ये रही बात किशोर साहू के आत्मकथा की भूमिका की। अब हम लोग इसके बाद धीरे धीरे उनके बचपन, उनके किशोरावस्था, उनकी पढ़ाई लिखाई और इस क्रम से इस चैप्टर को हम लोग जल्दी ख़त्म करके मेरे ख्याल से एक से दो कड़ियों में समाप्त करके सीधे हम लोग उनके फिल्मी कैरियर पर आ जाएंगे, जो हमारी आपकी रुचि का विषय है। लेकिन किशोर पढ़ने में जिन चीज़ों की भूमिका रही है, जिन घटनाओं की भूमिका रही है, जिस परिवेश की भूमिका रही है, उसकी भी चर्चा करेंगे। तो चलते चलते फिर याद दिला दूं मैं आपको कि Buy Me A Coffee लिंक पर जाएं और मेरे लिए कॉफ़ी खरीदें और मेरे साथ रहें। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।